हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप सब लोग अच्छे से होंगे और अपना ध्यान अच्छे से पूरी प्रेगनेंसी में रख रहे होंगे और अपनी प्रेगनेंसी को एंजॉय भी कर रहे होंगे। आज मैं आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल वीडियो लेकर आई हूँ, जिस प्रॉब्लम को आप सारी प्रेग्नेंट लेडी स्पेशली फेस करती हैं वो क्या है, गेस कीजिए। pet dard, राइट आंसर। तो pet dard क्या होता है कि शुरुआती प्रेगनेंसी से लास्ट तक, मतलब नौ महीने तक हल्का फुल्का बना ही रहता है। एक रूटीन सा प्रेगनेंसी में pet dard का बन जाता है। सुबह उठो तो हल्का pet dard, शाम को हल्का pet dard, कोई थोड़ा बहुत काम कर लिया तो pet dard. अब आप पूरी प्रेगनेंसी इस कंफ्यूजन में जीते हैं कि कब ये pet dard नॉर्मल है और कब ये pet dard रिस्की है, कब मैं हॉस्पिटल जाऊं, कब घर में वेट करूं, इस प्रॉब्लम से निपटने के लिए क्या करूं, बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं। तो कंफ्यूजन छोड़िए, आज मैं आपको इस वीडियो में सब कुछ अच्छे से समझाने वाली हूँ। pet dard क्यों होता है, कब आपको हॉस्पिटल जाना है, pet dard से आप कैसे प्रेगनेंसी में बच सकते हैं। जैसे कि हमेशा आपके लिए हेल्पफुल वीडियो होता है ना, तो ये वीडियो भी बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। तो वीडियो को पूरा देखें और प्लीज़ चैनल को SCBRIBE कर लें। सत्तर परसेंट ऐसे लोग हैं जो चैनल को SCBRIBE नहीं किए हुए हैं और वीडियो देखते हैं। तो आपको वीडियो पसंद आते हैं ना, तो चैनल को भी SCBRIBE कर लीजिए, क्योंकि इससे क्या होगा, आपको जो भी मैं वीडियो डालूंगी उनका पता आपको चल जाएगा और आप मेरे सारे वीडियो देख पाएंगे। तो चैनल को SCBRIBE करके पास में जो घंटी है उसको भी ज़रूर दबा लीजिए। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं कब ये नॉर्मल है और कब ये एबनॉर्मल है, मतलब कब पेट दर्द से खतरा हो सकता है। तो फ्रेंड्स, अगर आपकी प्रेगनेंसी नॉर्मल चली आ रही है, कोई भी दिक्कत आपको नहीं है, सब कुछ स्मूथली चलता आ रहा है, तो अगर आपको थोड़ा थोड़ा पेट दर्द हो जाता है कभी-कभी, तो आपको टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये नॉर्मल होता है। लेकिन अगर आपकी प्रेगनेंसी में किसी भी तरीके के कोई भी कॉम्प्लिकेशन है, डॉक्टर ने बताया है कि आपको कॉम्प्लिकेशन है, आपको रेस्ट करना चाहिए ज़्यादा, या आपका प्लेसेंटा पोजीशन लो लाइंग है, प्लेसेंटा प्रीविया है, आपका बच्चा वीक है, कम मतलब कि कमज़ोर है गर्भ में, तो इस सिचुएशन में अगर आपको पेट दर्द होता है, चाहे थोड़ा सा हो या ज़्यादा हो, तो ये एबनॉर्मल होता है। प्रेगनेंसी में पेट दर्द कई वजहों से हो सकता है, जैसे कि अगर आपको बहुत ही ज़्यादा गैस बन रही है, आपको अपच की दिक्कत हो गई है, तो इस वजह से भी आपको पेट में दर्द हो सकता है। लेकिन जो दर्द होगा आपको वो पेट के ऊपरी हिस्से में आपको फील होगा, तो ये दर्द बिल्कुल नॉर्मल है। अगर आपको गैस पास हो जाती है या आप थोड़ा सा रेस्ट कर लेते हैं तो आपका पेट देखेंगे थोड़े टाइम बाद ही नॉर्मल हो जाता है, मतलब कि pet dard सही हो जाता है। दूसरा इसका रीज़न होता है, जैसे जैसे आपका बेबी बड़ा होना शुरू होता है सेकेंड ट्राइमेस्टर से, मतलब कि चौथे महीने से, तो क्या होता है आपके जो पेट की मसल्स होती हैं वो फैलनी शुरू हो जाती हैं, क्योंकि क्योंकि आपका गर्भाशय भी बढ़ना शुरू हो जाता है। जब बच्चा बढ़ेगा तो गर्भाशय बढ़ेगा और गर्भाशय को जगह देने के लिए आपकी जो पेट की मसल्स हैं, पेट के जो इंटरनल पार्ट्स हैं, वो अपनी अपनी जगह शिफ्ट होना शुरू कर देंगे, बच्चे को जगह जो बनानी है, तो इस वजह से भी आपके पेट में दर्द हो सकता है। इसके बाद तीसरा रीज़न क्या होता है, आपने देखा होगा जब आप हिलती डुलती हैं, जैसे कि करवट बदलती हैं या फिर आप बैठती हैं, उठती हैं, चलती हैं, सीढ़ियाँ वगैरह चढ़ती उतरती हैं, कोई भी एक्टिविटी करती हैं, झाड़ू करती हैं, पोछा करती हैं, किचन में अचानक से आप कोई भी झटके से कोई चीज़ उठाती हैं, इस दौरान भी आपको पेट में दर्द फील होता होगा, आपने नोटिस किया होगा। तो ये भी बिल्कुल नॉर्मल है, इसमें भी आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। आपकी मसल्स में खिंचाव होता है जिस वजह से आपको पेट में दर्द हो सकता है उठते बैठते टाइम, ठीक है, तो ये बिल्कुल नॉर्मल बात है। इसके बाद जैसे आप थर्ड ट्राइमेस्टर में आती हैं, मतलब सात से नौ महीने में जब एंट्री करती हैं, आप थर्ड ट्राइमेस्टर में एंट्री करती हैं, तो क्या होता है कि बच्चा आपका पेट में बढ़ता है तेज़ी से, तो जिस वजह से आपको सातवें महीने में कॉन्ट्रैक्शन फील हो सकते हैं। कॉन्ट्रैक्शन मतलब फॉल्स लेबर पेन, थोड़ा थोड़ा टाइम के लिए आपको पेट में दर्द होगा, सही हो जाएगा, तो ये भी बिल्कुल नॉर्मल बात है। ये जब आपका शरीर डिलीवरी के लिए प्रिपेयर होता है ना, तब ये फॉल्स लेबर पेन मतलब कि कॉन्ट्रैक्शन आपको फील हो सकते हैं। अब जानते हैं पेट दर्द में आपको कब डॉक्टर से मिलना चाहिए, किस सिचुएशन में आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए जब आपको पेट दर्द हो रहा हो। सबसे पहली बात, अगर आपको पेट दर्द के साथ यूरिन पास करते टाइम ब्लड आता है, साथ में प्राइवेट पार्ट में जलन और दर्द फील हो रहा है, तो ये बहुत ही ज़्यादा डेंजरस होता है। ऐसे में आपको तुरंत हॉस्पिटल जाना चाहिए, डॉक्टर को दिखाना चाहिए। इसके बाद पेट दर्द के साथ आपको वाइट डिस्चार्ज हो रहा है, स्पॉटिंग हो रही है, तो भी आपको डॉक्टर से मिल लेना चाहिए। नेक्स्ट रीज़न, आपको पेट दर्द हो रहा है काफ़ी ज़्यादा और साथ में आपको उल्टियाँ भी हो रही हैं, तो ये भी डेंजरस सिम्टम होता है। ऐसे में भी आपको तुरंत हॉस्पिटल जाना चाहिए। एक और रीज़न होता है कि अगर आपको पेट में दर्द है, फीवर है, आपको कपकपाहट हो रही है, आंखों के सामने धुंधलापन सा छा रहा है, तो भी ये डेंजर सिम्टम होता है। ऐसे में भी आपको तुरंत डॉक्टर के पास एक बार ज़रूर जाना चाहिए। आप पेट दर्द से बचने के कुछ उपाय भी हम जान लेते हैं। सबसे पहला टिप्स ये है फ्रेंड्स कि जिस तरफ आपको पेट दर्द हो रहा हो, जैसे कि फ्रेंड्स प्रेगनेंसी में दाएं या बाएं कहीं भी पेन आपको हो सकता है पेट में, ठीक है। तो अगर आपको दाएं तरफ होता है तो आप दाएं करवट करके लेट जाएं, बाएं तरफ होता है तो बाएं करवट करके लेट जाएं, तो इससे आपको रिलैक्स मिलेगा। मतलब दूसरा टिप्स आप क्या अपना सकते हैं कि आप हल्के गुनगुने पानी से, बिल्कुल हल्का गुनगुना पानी, गर्मियां हैं, ज़्यादा गर्म पानी से आपको नहीं नहाना है और ना ही ज़्यादा ठंडे पानी से नहाना है। जो बीच का पानी होता है ना, बिल्कुल हल्का गुनगुना टाइप का, जो नेचुरल धूप में हो जाता है टंकी में, ठीक है, उसी पानी से आपको नहाना है, तो इससे भी आपको पेट दर्द में राहत मिलेगी। इसके बाद जब भी खड़े हो रहे हैं, चल रहे हैं, उठ रहे हैं, बैठ रहे हैं, तो आपको स्लोली करना चाहिए ये काम, ठीक है। झटके से करेंगे तो आपको पेट में ज़्यादा दर्द होगा। तो जो भी कर रहे हैं, उठ रहे हैं तो सपोर्ट लेकर उठें, बैठ रहे हैं तो भी सपोर्ट लेकर उठें, चल रहे हैं तो धीरे धीरे चलें, छोटे छोटे कदमों से चलें, तो इससे आपको पेट में दर्द नहीं होगा, आप पेट दर्द की समस्या से बचे रहेंगे। इसके बाद पेट दर्द से बचने के लिए आप लाइट योगा एक्सरसाइज वगैरह कर सकते हैं, लेकिन जो भी आप प्रेगनेंसी में एक्सरसाइज कर रहे हैं, योगा कर रहे हैं, एक बार अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट कर लें, क्योंकि वो आपकी प्रेगनेंसी सिचुएशन को अच्छे से जानते हैं, वो आपको बता सकते हैं कि आप प्रेगनेंसी में एक्सरसाइज कर सकती हैं, योगा कर सकती हैं या नहीं कर सकते। कोई भी एक्सरसाइज, कोई भी योगा करते हैं, डॉक्टर से एक बार आप ज़रूर कंसल्ट कर लें, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये कुछ ऐसे टिप्स हैं जिससे आप प्रेगनेंसी में पेट दर्द से बच सकती हैं। तो आई होप फ्रेंड्स आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, पसंद आया होगा, काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा। तो, तो वीडियो को लाइक करने में बिल्कुल कंजूसी मत कीजिएगा, भर भर के लाइक कीजिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, पास में जो घंटी है उसको भी जरूर दबा लीजिए। तो चलिए मिलते हैं ऐसे ही एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। Bye bye, take care, thank you so much.